Hello everyone, I am Jitendra Kumar Sharma, your maths teacher. Today we will continue with our chapter number 19 of class 4. The chapter name is Data and Pictograph. This student, we already completed our first part in previous class. There we will try to understand about the data collection. What is the data collection? What is the tally mark? How can we use the tally marks? Like this way. इस टाइप्स के मैनी साइज जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर्स हमने हमारे पार्ट वन में फाइंड कर लिए थे। तो चलिए अब चैप्टर को आगे मूव कराते हैं एंड आज का जो हमारा पार्ट है it means हम स्टार्ट करने वाले हैं our new part, that is our part number two. And in this in this part we will try to understand about the pictograph and bar graph. What is the difference between all that, and we will try to understand how can we use the pictograph, how can we use the bar graph and many other ways. तो चलिए स्टार्ट करते हैं with our new part, part number 2। तो देखिए यहाँ पे एक टेबल हम देख पा रहे हैं जिसको कि हमने हमारे फर्स्ट पार्ट में भी देखा था। लाइक this table, यहाँ हम क्या देख पा रहे थे, कुछ आर्टिकल्स हैं, आर्टिकल्स इमेज है, उसके टैली मार्क्स हैं और उसके नंबर्स हैं। ऐसी इमेज हमने बनाई थी इन डाटा कलेक्शन। क्यों बनाई थी? टाइम सेव करने के लिए बनाई थी, इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए बनाई थी, और जब हमें जरूरत होगी, नीड होगी, तब हम इस इन्फॉर्मेशन का यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए किया जाता है डाटा कलेक्शन। तो एक बार रिवाइज करते हैं। देखो नेम ऑफ एनिमल की बात करें, काउ, बफेलो, लॉयन, बियर और गॉट, ये सारे इमेजेस आप यहाँ देख पा रहे हैं। टैली मार्क की बात कर रहे हैं, फाइव एंड फाइव कितना हो भाई, टेन हो गया। सो कितना है काउ का इंडिकेशन कितना है, टेन है। बफेलो की बात करें तो फाइव है, सो हम यहाँ पे फाइव लिख पा रहे हैं। एंड अगर लॉयन की बात कर पा रहे हैं then four है। ओके, काउंट कर सकते हैं ना टैली मार्क को। एंड आफ्टर that beer की बात कर रहे हैं then five and three eight हो गया। And last we can try to understand और identify the number of goat, that is five and two seven. So ये डेटाज आ गया सारा का सारा कंप्लीट आ गया। सो ये क्या है, ये हमारा डाटा कलेक्शन टेबल है। डाटा कलेक्शन टेबल में अब ये इजीली हम बता सकते हैं भाई काउ कितना है, सीधा सीधा आंसर देंगे टेन। चलो भाई चलो बताओ सबसे लेस नंबर किसका है, फोर देखा लॉयन का दे दिया। सबसे हाईएस्ट नंबर किसका है, टेन देखा काउ का दे दिया। सो लाइक this way हम डेटा कलेक्शन करते हैं और मैनी टाइप्स ऑफ जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर फाइंड कर लेते हैं शॉर्टली, है ना, जल्दी से हमें फाइंड हो जाते हैं, ऐसा कुछ हम करते हैं। तो चलो एक बार इसकी प्रैक्टिस करके देखते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which animal is like most by children. सबसे ज़्यादा जो एनिमल है यहाँ पे इस टेबल में वो कौन सा है जो सबसे ज़्यादा बच्चों को पसंद आ रहा है। सो हम यहाँ देख पा रहे हैं नंबर टेन किसके साथ में, काउ के साथ में। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा काउ, क्योंकि उसके पास में सबसे ज़्यादा टैली मार्क्स है, उसके पास में सबसे ज़्यादा नंबर्स हैं। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, how many children consider cow as their favourite animal. So like this way हम ये जान सकते हैं कि काउ का नंबर टेन है। सो कितना, टेन स्टूडेंट्स ऐसे हैं, टेन चिल्ड्रंस ऐसे हैं जो काउ को कंसिडर करते हैं कि भाई हमारा वो फेवरेट एनिमल है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which animal is like least by children. सबसे लोएस्ट नंबर किसका है, फोर है, लॉयन का है भाई, डेंजरियस है ना। सो लॉयन को हमने देखा कि जो सबसे कम नंबर मिला है सो वो लीस्ट नंबर में आ रहा है। सो लाइक this way हम डेटा को कलेक्ट करते हैं, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन फाइंड कर सकते हैं, और जब हमें नीड होती है हम उस इंफॉर्मेशन का यूज़ कर पाते हैं। सो इसलिए किया जाता है डाटा कलेक्शन। अब देखो टॉपिक था पिक्टोग्राफ। पिक्टोग्राफ होता क्या है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सो देखो पिक्टोग्राफ जैसा कि नाम से पता चल रहा है एक पिक्चर होगी, वो ग्राफ का काम, ग्राफ में हम उसका यूज़ करेंगे, हमारे टेबल में उसका यूज़ करेंगे। और ये जो पिक्चर होगी ये क्या करेगी, ये हमें कोई ना कोई डेटाज बताएगी। इट मीन्स ये अपने डेटाज को हाइड कर लेगी। कैसे हाइड करेगी, देखो फाइव फिंगर्स हैं, या फाइव फिंगर्स को छोड़ते हैं। मैंने यहाँ एक ट्री बनाया, हम टेबल पे बाद में आएंगे, और मैं ये कह रहा हूँ जहाँ जहाँ आपको ट्री दिखेगा ना वहाँ वहाँ आप ये मान लेना आपको फाइव रुपीज़ मिलेंगे। कितने रुपीज़ मिलेंगे? फाइव रुपीज़ मिलेंगे। इस पूरे हमारे पैनल पे जहाँ जहाँ आपको ट्री दिखेगा वहाँ वहाँ आपको क्या मिलेंगे, फाइव रुपीज़। ये तो हमारा हो गया क्वेश्चंस में। अब देखो मैंने एक ट्री बनाया यहाँ, अनदर लाइन में बनाए मैंने टू ट्रीज, ओके, और उसके बाद में बनाए मैंने वन ट्री अगेन। सो अब मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ भाई सबसे ज़्यादा रुपीज़ कहाँ मिलेंगे, कौन से लाइन में मिलेंगे? या सेकंड लाइन में, क्योंकि वहाँ पे क्या है, टू ट्रीज है, और वो अमाउंट कितना होल्ड करेंगे, टेन रुपीज़ का करेंगे, क्योंकि one tree is equal five rupees. So pictograph is a method through which we can find और arrange the datas in a short form. Easily समझो कि पिक्टोग्राफ के थ्रू हम डेटास को क्या करेंगे, शॉर्ट फॉर्म में अरेंज करेंगे। अरे भाई टेन टैली मार्क्स लगाते कितना काम करना पड़ता ना, टू ट्रीज लगा दिए, बात खत्म हो गई, क्योंकि वन ट्री इक्वल फाइव है और टू ट्री का मतलब क्या हुआ, टेन हो गया। So to save our time, और ज़्यादा टाइम सेव करना है पिक्टोग्राफ का यूज़ करेंगे। और नेक्स्ट जो आएगा ना हमारा बार ग्राफ, वो तो हमारा काफ़ी टाइम सेव करने वाला है। सो, यहाँ हम ये देखते हैं pictograph is a way through which we can arrange long datas into short form. सीधा सीधा समझो, लॉन्ग डेटाज को क्या कर सकते हैं हम, शॉर्ट फॉर्म में अरेंज कर सकते हैं। या हम ये कहें कि टेबल को हमारा इंटरेस्टिंग बनाना है, थोड़ा ऐसे कलरफुल बनाना है, तो भी हम पिक्टोग्राफ का यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। चलो एक ऑब्जर्व करते हैं। Also the following pictograph, here is the pictograph and pictograph indicate one child. एक पिक्टोग्राफ का मतलब क्या है, वन चाइल्ड। तो देखो बनाना की अगर हम बात कर रहे हैं तो one two three four, four pictograph हमें मिल रहा है, तो कितना चाइल्ड लाइक कर रहे हैं भाई इसको, फोर कर रहे हैं। We will try to understand another. Grapes की बात कर रहे हैं, वन टू पिक्टोग्राफ्स हैं, सो कितना चाइल्ड कर रहे हैं, टू चाइल्ड कर रहे हैं। एप्पल की बात कर रहे हैं, one two three four five pictographs हैं, so we can say five children liked apple. And at last mango की बात करें, वन टू थ्री, तो थ्री चिल्ड्रंस ऐसे हैं जो मैंगो को लाइक करते हैं। So like this way dear students, pictograph is a method, is a way through which we can arrange datas in a pic form, in a pic form, in a short form also. एक पिक्चर की फॉर्म में अरेंज कर रहे हैं डेटाज को, और क्या कर रहे हैं उसका शॉर्ट फॉर्म भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलो अब इस टेबल का यूज़ करके कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करें। देखो which fruit is like most by children. So सबसे ज़्यादा पिक्टोग्राफ कहाँ दिख रहा है, ये रहा, कितना है, one two three four five.
तो सबसे ज़्यादा किसको लाइक कर रहे हैं? सबसे ज़्यादा लाइक कर रहे हैं हमारे एप्पल को, ठीक। चलो इसके बाद में देखो अगला, how many children consider mango is their favourite fruit. So how many children, mango को कितना चिल्ड्रन, कितना pictograph, 1 2 3। सो 3 चिल्ड्रंस ऐसे हैं जो कंसीडर करते हैं कि मैंगो उनका फेवरेट फ्रूट है। क्लियर हुआ ना? सो, ऐसे हम पिक्टोग्राफ के थ्रू भी डेटाज का कलेक्शन करते हैं और उसका यूज कर पाते हैं। Pictograph is a way through which we can arrange the datas, the numbers in a pic form and in a short form also. एक शॉर्ट फॉर्म में भी कर सकते हैं। याद कर लेना, रुपीज फाइव रुपीज इक्वल क्या किया था हमने, वन ट्री किया था ना। सो वो क्या था, वो शॉर्ट फॉर्म था, पिक फॉर्म में हमने उसको अरेंज किया है। So like this way we can use the pictograph. Another question says which fruit is like least by children. सबसे कम पिक्टोग्राफ फाइंड करो, 1 2 है और ये क्या है, ये हमारा ग्रेप्स है। So grapes is a fruit that is liked least by children. Okay, चलो इसके बाद में हम मूव कर लेते हैं नेक्स्ट पे। सो देखिए, observe the following pictograph and answer of the following questions. So देखिए, अगर हम पिक्टोग्राफ की बात करें, उसका इंडिकेशन क्या कह रहा है, 1 पिक्टोग्राफ इक्वल 1 चाइल्ड है भाई। तो देखो, अगर हम ब्रिंजल की बात करते हैं, ब्रिंजल की बात कर रहे हैं तो 1 2 3, सो नंबर फाइंड हुआ। अगर हम टोमेटो की बात कर रहे हैं 1 2 3 4, सो नंबर हुआ 4। Okay, and we will talk about the potato, then 1 2 3 4 5, and at last you can see the lady finger about 1 2 3 4 5 6, 3 4 5 6 is the data. देखा कितना आसानी से हमने फाइंड कर लिया ना, काउंट कर लिया। टैली मार्क क्या करते हैं, टैली मार्क और pictograph like same, but tally mark क्या करता है, 1 tally mark 1 number indication indicate करता है, but pictograph have the power to show many types of numbers, show short form of the numbers. ये क्या कर सकता है, नंबर की शॉर्ट फॉर्म भी हमें दिखा सकता है, पिक्टोग्राफ दिखा सकता है ना। कैसे दिखा सकता है, अगर हमने यहाँ इंडिकेशन लेते हैं, हम इंडेक्स बनाते हैं कि 1 पिक्टोग्राफ इक्वल 2 चाइल्ड, क्या हम ऐसा कर सकते थे टैली मार्क में कि भाई इसका मतलब 2 होगा? नहीं कर सकते ना। सो यही डिफरेंस होता है टैली मार्क और पिक्टोग्राफ में। समझ में आ गया बिल्कुल। तो चलो टेबल कंप्लीट करी, चलो क्वेश्चंस देखते हैं। Question says how many children like vegetable of potato. तो पोटैटो की बात करेंगे 1 2 3 4 5, सो हमारा आंसर विल बी 5। कैसे फाइंड किया? थ्रू द पिक्टोग्राफ, पिक्टोग्राफ को काउंट करके फाइंड कर लिया। इसके बाद में अगला है which vegetable is like most by children. सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा पिक्टोग्राफ लेडी फिंगर के पास में, सो सबसे ज़्यादा मोस्ट वही लाइक की जा रही है, that is our answer. Okay, इसके बाद में देख लेते हैं नेक्स्ट कह रहा है which vegetable is like least by children. अरे सबसे कम ब्रिंजल है, ये देखो ब्रिंजल की अगर हम बात कर रहे हैं 3 है, तो हमारा आंसर यही होगा। So like this way we can use the pictograph to find, to collect the, uh, datas and find the information in pic form.
पिक फॉर्म करेंगे, शॉर्ट फॉर्म में कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। चलो इसके बाद में हम आगे मूव करते हैं। सो देखिए अब हमारा जो अगला टॉपिक था आफ्टर पिक्टोग्राफ वो था हमारा बार ग्राफ। बार ग्राफ होता क्या है, कैसे अरेंज करेंगे, इन सब के बारे में हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। देखो bar graph is a way, bar graph is a method through which we can arrange datas information in a bar form. अब बार फॉर्म कैसे होगी वो देखेंगे हम आगे, एक क्वेश्चंस ले लेते हैं, उसको हम सॉल्व कर लेते हैं और फिर हम देखते हैं क्या हम बार ग्राफ बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे। तो देखिए क्वेश्चंस क्या कह रहा है, the teacher asks the student to of class 4 to name their favourite fruit and see tribute them as follow. Okay, देखो अगर हम बात कर रहे हैं कि भाई ये वाला जो उन्होंने टेबल बनाई है कि banana liked by 8, guava 5, chikoo 3 and custard apple की बात कर रहे हैं देन 10। सो ये डेटाज कलेक्ट हो गया, सारा सारा डेटाज आ गया। अब इस डेटाज से क्या करना है हमें, इस डेटाज से हमें बार ग्राफ क्रिएट करना है। अब बार ग्राफ कैसे क्रिएट करेंगे वो हम देख लेते हैं। देखो डेटाज हमारे पास में, बार ग्राफ में टू साइड्स होती है। कितनी साइड्स होंगी? टू साइड्स होंगी। क्यों होंगी टू साइड्स? देखो हमारी टेबल क्या कह रही है, आई हैव टू कॉलम्स। एक कॉलम क्या कहेगा, मैं हूँ fruit, okay, and another column क्या कहेगा, मैं बताऊंगा नंबर्स जो इसको लाइक करते हैं, है ना। जैसे बनाना को 8 चिल्ड्रंस लाइक करते हैं, अगर मैं बात करूँ गवावा की बात करूँ देन 5 चिल्ड्रन लाइक करते हैं, चीकू की बात कर रहा हूँ उसे 3 चिल्ड्रंस लाइक करते हैं। लाइक दिस वे हम ये देख पा रहे हैं कि हमारी टेबल 2 पोर्शंस रखती है, तो हमारा बार ग्राफ भी क्या इंडिकेशन कर रहा है, 2 टाइप्स या 2 फॉर्म्स को अरेंज करेगा। कैसे करेगा? Here you can see the number of children that is like, okay, and another side you can see the name of fruits like banana, guava, chikoo, custard apple. देख रहे हो। अब नंबर्स को कैसे अरेंज करना है, अगर इस नंबर्स के हम पूरे की बात करेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, 1 से लेके 10 तक की लाइंस बना सकते हैं, बार ग्राफ पे बना सकते हैं ना। या फिर हम क्या कर सकते हैं, 2 2 के कॉम्बिनेशंस में भी बना सकते हैं। 2 2 के कॉम्बिनेशंस में बनाएंगे थोड़ा छोटा बन जाएगा, 1 1 के बनाएंगे थोड़ा बड़ा बन जाएगा, ऐसा ही होगा। चलो 2 में बना के देखा हमने, 0 to 2, 2 to 4, 4 to 6, 6 to 8, 8 to 10, 10 to 12, सारे नंबर्स क्रिएट कर लिए हमने। अब हम क्या करेंगे, पहला पॉइंट हमने देखा बनाना की बात कर रहे हैं। बनाना देखो टेबल में देखो कितना इंडिकेशन दे रहा है, 8। अब 8 वाली लाइन कहाँ है, ये रही। हमने 8 वाली लाइन को लिया और ये वाला अरेंज कर दिया, हो गया। ऐसे ही गाँव की बात करेंगे तो वो क्या कह रहा है, 5, 5 कहाँ मिलेगा, 6 और 4 के बीच में मिड में, तो ये रहा, देखो दिख रहा है। इसके बाद में हम चीकू की बात करेंगे, 3 है, वो कहाँ मिलेगा, 4 और 2 के बीच में, ये रहा। And at last you can see the custard apple have the 10 numbers, so you can see the line of 10. So अब ये बन गया। चलो अब डेटाज नहीं है हमारे पास में, हम इसको हाइड कर देते हैं। हमारा जो डेटाज है हम इसको क्या कर देते हैं, हाइड कर देते हैं। ये लो, हम बस अब इसी को देखेंगे, हमारे बार ग्राफ को।
चलो अब इस बार ग्राफ से हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे इन्फॉर्मेशन, वो चीज़ समझते हैं। देखो सबसे पहले किसी ने एकदम से बोला बताओ भाई चीकू का क्या है, चीकू का स्कोर क्या है, चीकू को कितने चिल्ड्रन है जो लाइक करते हैं। सो हमने चीकू के पास गए, ये रहा चीकू, और हमने इसकी लाइन को चेक किया तो वो क्या कह रही है, 4 एंड 2 के बीच में है, 3 आएगा, सो 3। ऐसे ही चलो कस्टर्ड एप्पल की बात करेंगे, वो क्या कह रहा है, मैं यहाँ तक जा रहा हूँ और ये लाइन क्या कह रही है देख लो, देखें किसको इंडिकेट कर रही है, 10 को कर रही है, यू कैन सी। तो कस्टर्ड एप्पल क्या कह रहा है, 10 को लाइक करता हूँ मैं, 10 मुझे लाइक करते हैं। बनाना की बात करेंगे वो 8 को इंडिकेट दे रहा है। So through bar graph, through pictograph, through we can say tally mark, through data collection हम सारी इंफॉर्मेशन फाइंड कर सकते हैं। बार ग्राफ हेल्प क्या कर रहा है, हम बार ग्राफ के थ्रू भी इंफॉर्मेशन फाइंड कर पा रहे हैं। डाटा को कलेक्शन किया, किस फॉर्म में किया, बार ग्राफ फॉर्म में किया, और जब यूज़ करना होता है तो ईजिली हम फाइंड कर पाते हैं। बार ग्राफ का सबसे मेजर पॉइंट क्या है, जितनी टेबल्स में इंफॉर्मेशन तो कॉलम्स होंगे उतने कॉलम्स ये हमें शो कर देगा, कर देगा इजीली। अब यहाँ कंपेयर करवा लेते हैं, सबसे ज़्यादा कौन मोस्ट, सबसे मोस्ट कौन लाइक किया जा रहा है, तो देख रहे हैं सबसे लंबा बार किसका बन रहा है, कस्टर्ड एप्पल का बन रहा है, तो वो किया जा रहा है। सबसे लीस्ट कौन है, चीकू का है, तो चीकू सबसे लीस्ट लाइक किया जा रहा है। कंपेयर ये करें कि भाई ऐसे कौन से हैं जो लगभग इक्वल के पास आ रहे हैं, थोड़े थोड़े कम है उनमें। अगर हम ये कहें कि सबसे, अगर हम इसको चलो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना चाहें तो भी कर सकते हैं। असेंड करेगा पहले चीकू, फिर गावा, फिर बनाना, then last apple, like this. तो बार ग्राफ के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, डेटाज को कलेक्ट कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं एंड उसका यूज कर सकते हैं। So dear student, this was our part 2। There we will try to understand about bar graph and pictograph and I hope all those topics cleared हो गए होंगे ना, अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और बिल्कुल हम ये समझ पा रहे हैं कि अब तक के जो हमारे पार्ट 1 पार्ट 2 था, वहाँ से हमने डाटा कलेक्शन और बार ग्राफ को या पिक्टोग्राफ को, टेलीमार्क्स को लेकर के काफ़ी सारा नॉलेज ग्रैस्प कर लिया। So dear student, keep watching, keep learning, see you soon in next class. Thank you.